दिसंबर का महीना सब्जी वर्गीय खेती करने वाले किसान भाइयों के लिए काफी ज्यादा चुनौतियों से भरा पड़ा है, क्योंकि दिसंबर के महीने में पड़ने वाले पाले से हमारी फसलें खराब हो सकती है। इसलिए दिसंबर में हमें फसलों की बुआई करते समय बड़ी ही सोच समझकर करना है, ताकि हमारी फसलें ठंड में गिरने वाले पाले से खराब ना हो। इसलिए मैं आपको इस वीडियो में उन फसलों की जानकारी दूंगा जिनकी बुआई आप दिसंबर के महीने में अपने खेत में कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको तीन अगेती में बोई जाने वाली फसलों की जानकारी दूंगा जिनकी बुआई दिसंबर के महीने में कर कर आप आने वाले महीनों में इन फसलों से काफी अच्छा भाव ले सकते हैं। पर सवाल आता है कि हम इन तीन अगेती फसलों को ठंड में गिरने वाले पाले से कैसे बचाएंगे, तो मैं आपको यह भी बताऊंगा। इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। हमारी दिसंबर के महीने में बोई जाने वाली पहली फसल पर आने से पहले जिन भी किसान भाइयों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वे इस वीडियो को लाइक कर दें। हम इस वीडियो के ऊपर एक हजार लाइक्स का टारगेट लेकर चलते हैं, तो फटाफट से लाइक करके टारगेट को कंप्लीट करें। अब हम आते हैं हमारी पहली फसल। दिसंबर के महीने में बोई जाने वाली हमारी पहली फसल है फूल गोभी। दिसंबर के महीने में आप फूल गोभी की खेती कर सकते हैं। नर्सरी तैयार है तो फूल गोभी के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में कर दे, और अगर नर्सरी तैयार नहीं है तो आप दिसंबर के महीने में फूल गोभी की नर्सरी भी लगा सकते हैं। दिसंबर के महीने में अगर आप फूल गोभी की खेती करते हैं तो आपको फरवरी के महीने के आसपास फूल गोभी की फसल से उत्पादन मिलने लगेगा और फरवरी के महीने में हमें फूल गोभी का काफी अच्छा मंडी थोक भाव देखने को मिलता है। इसलिए आप दिसंबर के पहले सप्ताह में ही फूल गोभी की नर्सरी तैयार कर लें और नर्सरी तैयार है तो दिसंबर के पहले सप्ताह में ही फूल गोभी के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में कर दें। दिसंबर के महीने में लगाई जाने वाली हमारी दूसरी फसल है पत्ता गोभी। दिसंबर के महीने में आप फूल गोभी की तरह ही पत्ता गोभी की भी खेती कर सकते हैं। बस आपको पत्ता गोभी के पौधों का ट्रांसप्लांट करते समय एक बाई एक की दूरी लेकर चलना है, यानी कि दो लाइन के बीच की दूरी एक फीट रखी है और एक पौधे से दूसरे पौधे के बीच की दूरी भी हमने एक ही फीट रखी है। दिसंबर के महीने में बोई जाने वाली पत्ता गोभी की फसल में हमें सबसे कम इल्ली का अटैक देखने को मिलता है, जिसे आप सिर्फ एक स्प्रे से कंट्रोल कर सकते हैं। अब इल्ली के अटैक के लिए कौन सा स्प्रे देना है वह जानते हैं। टाटा टाकोमी 10 ग्राम व प्रोफेक्स सुपर पचास एम एल सोलह लीटर की टंकी में मिलाकर स्प्रे पंप की सहायता से पत्ता गोभी की फसल पर स्प्रे कर दें। टाटा टाकुमी पत्तों के जो अंदर की इल्ली होती है उनको मारने के काम में आती है और प्रोफेक्स सुपर जो पत्तों के ऊपर की इल्ली रहती है उनको मारने के काम में आती है। ठंड के सीजन में लगाई जाने वाली पत्ता गोभी की फसल में हमें जो पत्ता गोभी के फूल का वजन है वह लगभग एक किलो के आसपास तक बड़ी आसानी से मिल जाता है। आप देख सकते हैं कि हमने खुद ने हमारे 0.25 एकड़ में पत्ता गोभी की फसल लगाई है और आप जैसा कि यहाँ पर देख ही सकते हैं कि हमारे पत्ता गोभी के फूल बनने लग गए हैं और 6 से 7 दिन में इनकी हार्वेस्टिंग चालू हो जाएगी। दिसंबर के महीने में लगाई जाने वाली हमारी तीसरी फसल है मेथी। दिसंबर के पहले सप्ताह में ही आप मेथी के बीजों की बुआई करते वह मेथी के बीज बुआई के 30 से 35 दिन के बाद आपको मेथी की फसल से हार्वेस्टिंग मिलने लग जाएगी। अब अगर आप चाहते हैं कि आपकी मेथी की फसल एक साथ हार्वेस्टिंग पर ना आए तो आपको जिस भी खेत में मेथी के बीजों की बुआई करना है, हम मान लेते हैं कि अगर इस खेत में हमें मेथी के बीजों की बुआई करना है तो हमें सबसे पहले इस खेत को चार बराबर हिस्सों में डिवाइड करना है। फिर हम प्रत्येक हिस्से में सात दिन के अंतराल पर बुआई करेंगे। जैसे कि अगर हम एक दिसंबर को पहले हिस्से में बुआई करते तो सात दिसंबर को हम दूसरे हिस्से में बुआई करेंगे, चौदह दिसंबर को हम तीसरे हिस्से में बुआई करेंगे और इक्कीस दिसंबर को हम चौथे हिस्से में बुआई करेंगे। इस तरह से हमारी मेथी की फसल एक साथ हार्वेस्टिंग पर नहीं आएगी तो हमारे ऊपर हार्वेस्टिंग का लोड भी नहीं आएगा और हमें मंडी में जो भाव है वह भी अलग-अलग देखने को मिलेगा। दिसंबर के महीने में लगाई जाने वाली हमारी चौथी फसल है पालक। मेथी की तरह ही आप दिसंबर के पहले सप्ताह में ही पालक के बीजों की बुआई कर दें। जहां मेथी की फसल में हमें सिर्फ एक बार हार्वेस्टिंग मिलती है, पर पालक की फसल में हम चार से पांच बार हार्वेस्टिंग बड़ी आसानी से ले लें। पहली हार्वेस्टिंग हमें 35 से 40 दिन के बाद में मिलती है और हर 15 दिन के अंतराल पर आप पालक की फसल से हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। यानी कि एक बार बोई जाने वाली पालक की फसल से आप चार से पांच बार उत्पादन और हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। दिसंबर के महीने में लगाई जाने वाली हमारी पांचवी फसल है ब्रोकली। आप पत्ता गोभी और फूल गोभी की तरह ही ब्रोकली की भी नर्सरी दिसंबर के महीने में लगा सकते हैं और नर्सरी तैयार है तो आप ब्रोकली के पौधों का पौधारोपण खेत में कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख ही सकते हैं कि हमने एक लाइन से दूसरी लाइन के बीच की दूरी एक फीट के आसपास रखी हुई है और एक पौधे से दूसरे पौधे के बीच की दूरी भी हमने एक ही फीट रखी है। ब्रोकली की खेती करते समय एक बात का विशेष ध्यान रखें कि इसका मार्केट आपके एरिया में होना चाहिए, क्योंकि अगर आपको ब्रोकली का मार्केट नहीं मिलेगा तो इसे बेचने में काफी ज्यादा परेशानी हो सकती है, या फिर आपके एरिया के आसपास बड़ी सिटी होना चाहिए। आप बड़ी सिटीज में ब्रोकली को आसानी से बेच सकते हैं। हमने ब्रोकली के लिए सकाता ग्रीन मैजिक के बीजों का चुनाव किया था, तो आप भी सकाता ग्रीन मैजिक के सीड्स ले सकते हैं ब्रोकली के लिए। अब हम जानते हैं कि दिसंबर के महीने में अगेती में लगाई जाने वाली तीन फसलें कौन सी और इन तीन फसलों का हमें सबसे अच्छा मंडी थोक भाव देखने को मिलेगा। साथ ही साथ हमें इन तीन फसलों को ठंड में गिरने वाले पाले से बचाना है। तो दिसंबर के महीने में अगेती में बोई जाने वाली तीन फसलों में से जो हमारी पहली दो फसलें हैं वह है तरबूज और खरबूज। तरबूज व खरबूज की नर्सरी आप दिसंबर के अंतिम सप्ताह में डिस्पोजल ग्लास के माध्यम से लगा दें। जब आप दिसंबर के महीने में तरबूज व खरबूज की नर्सरी लगाते हैं तो फरवरी महीने के अंत तक आपको तरबूज व खरबूज की फसल से उत्पादन देखने को मिलेगा। और आप सभी किसान भाई यह अच्छी तरह से जानते हैं कि हमें तरबूज व खरबूज का हमें सबसे अच्छा मंडी थोक भाव मार्च के महीने में देखने को मिलता है। इस तरह से आप दिसंबर के अंतिम सप्ताह में तरबूज व खरबूज की अगेती में नर्सरी तैयार कर सकते हैं। पाले से हमें कैसे बचाना है यह जानेंगे हम अगेती में बोई जाने वाली हमारी तीसरी फसल जानने के बाद। अगेती में बोई जाने वाली हमारी तीसरी फसल है खीरा। तरबूज व खरबूज की तरह ही आप खीरे की भी नर्सरी दिसंबर के अंतिम सप्ताह में डिस्पोजल ग्लास के माध्यम से लगा सकते हैं। अगर आपके राज्य का टेम्परेचर 8 से 10 डिग्री के बीच में तो, तो आप खीरे की नर्सरी दिसंबर के अंतिम सप्ताह में लगा दें। पर अगर आपके राज्य में टेम्परेचर 2 डिग्री या फिर 3 डिग्री है तो आप दिसंबर के अंतिम सप्ताह में खीरे की नर्सरी ना लगाकर 15 जनवरी के आसपास खीरे की नर्सरी तैयार करें। अब हम जानते हैं कि हम इन तीनों फसलों की नर्सरी को ठंड में गिरने वाले पाले से कैसे बचाएं, तो इसके लिए आप लो टनल का उपयोग कर सकते हैं। लो टनल किस तरह से लगाना है अब वह जानते हैं।
लो टनल बनाने के लिए हमें कुल तीन प्रोडक्ट लगेंगे। पहला हमारा यह फाइबर की स्टिक हो गई, दूसरा हमारा क्रॉप कवर हो गया। क्रॉप कवर दो टाइप के आते हैं, ठंड के लिए यह जो हमारा फाइबर का क्रॉप कवर है यह चलेगा, और बारिश के लिए आप प्लास्टिक क्रॉप कवर का भी उपयोग कर सकते हैं। तीसरा हमारा यह धागा है। सबसे पहले आप इन फाइबर स्टिक को बेड के दोनों तरफ कुछ इस तरह से लगा दें। आपको जितनी ऊंचाई रखना है आप रख सकते हैं। एक स्टिक से दूसरी स्टिक के बीच की दूरी आप 10 फीट रखें। धागे की हमें तीन लाइन लेना है, एक, दो और एक पीछे की साइड तीन, ताकि हमारा जो क्रॉप कवर है उसको सपोर्ट मिले। इसके बाद में आप क्रॉप कवर लगा दें कुछ इस तरह से, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और फिर क्रॉप कवर के दोनों साइड आप मिट्टी को चढ़ा दें। क्रॉप कवर को बेड के दोनों साइड किसी भी खूंटे की सहायता से बांध दें। इस तरह से आप अपने खेत में लो टनल लगा सकते हैं।
और इस लो टनल के नीचे आप तरबूज, खरबूज, खीरे की नर्सरी हमने जिन डिस्पोजल ग्लास में तैयार की है उन डिस्पोजल ग्लास को रख दें। लो टनल के माध्यम से अत्यधिक ठंड से अगर हमारे खीरे, तरबूज व खरबूज के पौधे प्रभावित होते हैं तो हम उन्हें बचा सकते। इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि हम दिसंबर के महीने में फूल गोभी, पत्ता गोभी, मेथी, पालक, ब्रोकली इन पांच फसलों की खेती कर सकते हैं। साथ ही साथ हम दिसंबर के अंतिम सप्ताह में तीन फसलों की नर्सरी भी तैयार कर सकते हैं अगेती में। हमारी ये तीन फसलें थी, तरबूज, खरबूज और खीरा। तो आप इन आठ फसलों की खेती दिसंबर के महीने में कर सकते हैं। इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। और आप सभी किसान भाइयों को मालूम है कि हमने इस वीडियो के ऊपर एक हज़ार लाइक्स का टारगेट रखा है, तो जिन भी किसान भाइयों ने अभी तक भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करते हुए हमारे एक हज़ार लाइक्स के टारगेट को कंप्लीट करें। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।